एक व्राइटर ने आपने बच्चों का ख्याल रखने के लिए नानी को हायर किया पर इनानी हजबन और वाइफ के बीच में एक दरार बन जाती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डेडली इलूजन्स ये 2021 की एक थ्रिलर मिस्ट्री होलोर मुवी एक्स्प्रेंट करने वालो इस मुवी में अलग-अलग ट्विस्ट अंटर्स आते हैं तो इसे अन तक जरूर देखेगा और बिना किसी देरी के एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारे मेन ग्यारेटर मैरी को देख सकते है मैरे एक बहुत ही famous writer थी और बहुत साल हो चुके है उसने कुछ भी write नहीं किया था वो अपनी family को time देना चाहती थी इसमें उसका husband एक बेटा और एक बेटी है उसे लगता है कि जब वो write करते है तो वो अलग person बन जाती है जो फिर से नहीं बनना चाहती तो इसी वज़े से writing से डर रही थी पर एक दिन उसके publishing house से कुछ लोग उसे मिलने के लिए आए कुछ अलग बहाना बना अगर उन्होंने ये meeting fees की थी पर meeting में उसे गहते है तो मैं हमारे ले और एक book लिखनी है उन्होंने उसे इसकी offer दी पर मैरी इस offer को देखती भी नहीं वो इन पर गुसा हो गए और वहाँ से चली जाती है जाते जाते publishing company के लिए काम करने वाले लेडियों से कह कर गए ये जो सारी चीजे हैं ये हमारी वज़े से तुम्हें मिली तुम शायद तुम्हारे struggles भूल रही हो मैरी उस पर भी गुसा हो गए पर इस बात को ignore कर देती है रात में मैरी का husband Tom घर बर आया उस offer को देखता है ये 2 million dollars की थी इतने सारे पैसे मैरी ने पूरी बुक्स लिखकर भी नहीं कमाये थे इस बात से वो बहुत ज़्यादा सप्राइस्ट हो गया वो मैरी से गयाता है कि तुम्हें इसे seriously consider करना चाहिए वो मैरी को कुछ directly बता नहीं बारा था पर रात में उससे वो बात करता है याता हमने जो पैसे show करकर रखे थे उसमें से half उसने waste कर दिये यह पैसे उनके retirement के लिए थे मैरी इस बात से disturb हो जाती है पर अब उसे बुक लिखने ही पड़ेगी क्योंकि उसके पास दुसरा कोई option नहीं है अगली दिन मैरी अपने friend इलीन के साथ spa में गई हुई थी उसे सारी problem बता रहे थी मैरी अपने बच्चों के लिए worry करती है कि अगर वो बुक लिखेगी तो अलग पसंद बन जाती है अपने बच्चों का अच्छे से खैल नहीं रख पाईगी इलीन ने कहा कि उनका खैल रखने के लिए तुमें एक लड़की हायर कर सकती हो मैरी को बात पहले सही नहीं लगती पर फिर भी उसे वो ट्राइ करती है अलग-अलग लड़कियों का उसने इंटरव्यू लिया फिर लास्ट में ग्रेस आई मैरी कॉफी बनाने के लिए गई तभी ग्रेस कुछ पढ़ रही थी मैरी को बात बहूट अच्छी लगती है उसे लगता है कि आगर उसके ग्रेस को बुक्स पढ़ता हो देखे तो भो भी बुक्स पढ़ सकते है इन्होंने फिर books को लेकर discussion किया और Mary को Grace बहुत अच्छी लगी थी थोड़ी दर में यहां बच्चे भी आ गए Grace उनके साथ बहुत ही अच्छे से बात कर दिया Grace ने घर में Mary की book देखी और यह देखकर वो बहुत excited होगे कि वो actual writer के घर में है ग्रेस का सारा बहेवर देखकर मैरी उसे हायर कर ले दिया। एक दिन बच्चे स्विंग पूल में खेलने की जित कर रहे थे। पर ग्रेस ने अपने कपड़े लाए नहीं थे। मैरी ने फिर अपने यंग एज का स्विंग सुट उसे दे दिया। मैरी की फ्रेंड इलेन भी क्या आई हुई थी उससे कहते हैं तुम जरह इसे सावधान रहेना तुमारा हजबन और इसके बीस में कुछ भी हो सकता है। मैरी ग्रेस को बहुत ही सीधी साली समझती है, वो कभी भी इमेजिन नहीं कर थी कि ऐसा कुछ भी हो सकता है। राद में ग्रेस बच्चों को समाल रही थी तभी टॉम और मैरी ये दोनों इंटिमेट हो जाते हैं बच्चों को समालते समालते इन दोनों को इतना टाइम मिलता नहीं था ये दोनों ग्रेस पर खुश थे नेक्स डे फिर मैरी ने अपना बुक लिकना स्टार्ट कर दिया था एक दिन मैरी के पहर पर जोट आ ग लंग बॉड़ी को मिस करती है ग्रेस ने मैरी के हाद लिये और अपने आप पर रखे वो कहती है तुम फील कर पाओ इसलिए मैं नहीं किया वो क्लेर लिए उसके साथ फ्लेट कर रही थी इसके बाद मैरी की जो अपनी बॉड़ी को लेकर इंसीकुरिटी थी यही बात वो टॉम को बताती है वो उसे पूछती है क्या तुम्हें लगता है मुझे प्लास्टिक सर्जरी करने चाहिए तॉम कहता है कि ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है तुम पहले जितनी ब्यूटिफुल थी अब भी उतनी ब्यूटिफुल हो तुमारा माइंड तुमारा एक दिन उसके पब्लिशिंग हाउस से कुछ लोग उसे मिलने के लिए उसके बूस के लिए वो आईड़ा उसे दे रहे थे तब में मैरी हमेशा ग्रेस के बारे में सोच रही थी अगली दिन मैरी अपने फ्रेंड इलीन के साथ बात कर दिया कहती है ग्रेस को मैं पहले अगली दिन मैरी अपने स्विमिंग पूल के पास हैंग आउट कर रही थी वो ग्रेस को उसे मसाज करने के रहे थी तो उसे बहुत अच्छा लगा तो स्विमिंग पूल में कूद गई उसने ग्रेस को भी अवने पास आने के लिए कहां ये दोनों एंजॉय कर रहे थे बाहर आने के बाद दोनों ड्रंक हो जाते ग्रेस मैरी से कहती है कि कभी भी मैरे लाइफ में इसे फैमिली की तरह फील नहीं किया था आपके साथ मुझे बहुत अच्छा लगता है मैरी भी उसे सहार देती है कहती है तुम्हारी वज़े से में कुछ लिख पाई इसके बाद मैरी जब उठी तो ग्रेस उसके साथ सोई हुई थी उसे लगता है कि दोनों इंटिमेट हो गए मैरी पहले जब भी सैट करती थी तो क्या रियल क्या नहीं इसके बारे में डिस्टिंग्विश नहीं कर वाती है तुछ पता नहीं क्यों ग्रेस के साथ इंटिमेट होई भी या नहीं नहीं को लगता है कि ग्रेस उसके बात समझ गई मैरी अब भी ग्रेस को अपने दिमाग से निकाल नहीं पा रही थी एक दिन वो बात लेते हुए इमेजन करती है कि ग्रेस उसके पास आए उसे प्लीज कर रही है मैरी का बुक का काम और भी ज़्यादा बढ़ चुका था उसे बच्चे डिस्टरब ना करे इसलिए टॉम बच्चो और ग्रेस को लेकर लंज के लिए बाहर आ गया ये बात इलीन नोटिस करती है उसे लगता है कि शायद टॉम और ग्रेस की विज में कुछ अफेर है टॉम गो आज लंज करते हो ग्रेस बहुत ही अलग लगती है वो हमेशा शर्मिली होती है पर आज बहुत ही जादा कॉनफिडन्ट है वो जान बुचकर टॉम को रिजाने की कोशिश कर रही थी और यह भी वर्क कर रहा था वो से कहता कि आज तुम बहुत ही अलग लग रहे हो एक ग्रोन उमन की तरह फाइनली मेरी ने अपने बुक कंप्लेट कर ले थी इसे सेलिबरेट करने के लिए वो ग्रेस को अपने साथ एक लेक पर लेकर जाती है या आपर वो ड्रिंग वेगरा करकर सेलिबरेट करती है Grace Mary को किस करने लगी Mary ने उसे रोक लिया वो गहती है ये सब करना बहुत गलत है मैं जब तुमें देखती हो तो अपने आप को पाती हो तुम बहुत परफेक्ट हो वर हम ये सब नहीं कर सकते जब वो घर जाने के लिए फिर सबने बासिकल के पास आए तो किसी ने टायर को पंचर कर दिया था रात में लेट घर बर बोचते हैं तो एलिन और टॉम बात कर रहे थे Mary ने उसे पुछा कि तुम यहां क्यों हो एलिन कहती है कि मुझे लगता है कि टॉम और ग्रेस की बीच में अफिर चल रहा है इसे के बारे में बात करने के लिए मैं आई हुई थी Mary ने पहले भी एलिन और टॉम को एक साथ देखा था तो इस वज़े से वो एलिन पर ही शक करने लग जाती है एलिन भी इस बात पर गुसा हो कि वो से कहती है तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड हो तुम्हारे साथ में ऐसा कभी भी नहीं कर सकती है इसके बाद वो यहां से चली के डिनर का प्रिपेरेशन करते हैं वक्त ग्रेस और मेरी एक साथ है तो इसमें ग्रेस मेरी को प्लीज करने लगती है टॉम यहां पहुचा पर वो कुछ भी देख नहीं पाता मेरी को जड़ा नीन आ रही थी तो जल्दी सोज आ दिया बीच रात में उसे अचनक से कुछ आवाज आ रहे थी वो देखने के लिए कि तो ग्रेस और टॉम इंटिमेट हो रहे थी ग्रेस से नोटिस करती है पर टॉम को कहती है उसने स्लीपिंग पिल्स ले हुई है वो जब उठेगी तो उसे कुछ भी याद ने रहेगा उठने पर मेरी को सब कुछ याद था वो देखती हैं कि ग्रेस उसकी फैमिली के साथ डिनर कर रही थी इस बात पर वो बहुत ज़्यादा गुसा हो गई उसने ग्रेस को बाहर निकाल दिया रात में वो टॉम से फाइट कर दिया कहती है मैरे इस फैमिली के लिए सब कुछ साक्रिफाइस कर दिया मैरे करियर को भी छोड़ दिया पर मुझे इसके बदले में क्या मिला तुम मुझे पर चीट कर रहे हो टॉम कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था ये सिर्फ तुमारा एक सपना था अबली दिन मैरे ने ग्रेस को जिस एजनसी से अपॉइंट किया था वहाँ पर कॉल लगाया वासो से पता चलता है कि उनके एजनसी में ग्रेस नाम की कोई भी लड़की काम नहीं करती मैरे बहुत ज़्यादा सस्पिशेस हो गए अब ग्रेस के बारे में और भी इंफॉर्मेशन निकलने के लिए निकल पढ़ती ग्रेस जो बुक पढ़ रही थी उसी बुक की इंक्वारी उसने लैबरी में की इस बुक को किसी और ने पढ़ने के लिए नहीं लिया था पर मैरे को अब ग्रेस का रियल नेम पता चल गया और वो कंफर्म हो चुके थी इस ग्रेस में कुछ ना कुछ तो गलत है इसे के बारे में बात करने के लिए उलिन के पास गई पर डारी लिए इलिन का मर्डर हुआ हम देख सकते हैं मैरी ने पुलिस को कॉल किया पर पुलिस का प्राइम सस्पेक्ट है मैरी ही बन जाती है क्योंकि जिस नाइफ से इलिन का मर्डर किया था उस नाइफ पर मैरी के फिंगर प्रिंट्स थे CCTV कैमेरे में मैरी की तरह ड्रेस अब की हुई एक लड़की वहाँ पर गई हुई थी मैरी कहती कि इस कैमेरे में कोई भी हो सकता है उसे बजाने के लिए टॉम वहाँ पर लॉयर के साथ पोश गया मैरी को अब लग रहा था कि ये सारी चीज़े ग्रेस नहीं की क्योंकि कल राथ ही इलिन ने उस पर शक किया था मैरी के पास ग्रेस का रियल एड्रेस था डारिकली उसके घर पर पहुँच गई घर पर वो ग्रेस के फॉस्टर मॉम से मिलती है उसने उसे का कि वो जब छोटी थी तब उसके पैरेस ने उसे बहुत अभ्यूज किया था इसके लिए वो जेल में भी गए थे मैरी यहाँ पर नोटिस करती है कि ये लेडी अलग-अलग आवाज में बात कर रही थी यानि कि उसे split personality disorder था ये देखकर मैरी जल्दी से वहाँ से निकल जाती है उसने घर पर टॉम को कॉल लगा कि ग्रेस को घर में आने मत दो वो बहुत ही dangerous है पर ग्रेस ओर्डेडी घर में थी टॉम जब shower में था तो मैरी की तरह कपड़े बहन कर ग्रेस उसके पास आती है इसका मतलब है एलियन का murder उसने किया था और वो टॉम के साथ intimate होना चाती थी पर टॉम उसे कहता है कि मैं अब कोई भी games नहीं खिलना चाता उसका उसके साथ होना एक गल्ती थी ग्रेस ने उसे seduce किया था ये बात सुनकर ग्रेस बहुत जादा घुसा होगी वो टॉम पर चाकू से बहुत साथ वार कर देती है वो उसे मार ही देती तब तक मैरी वहाँ पर पहुच गई ग्रेस जल्दी से कपड़े बदल कर मैरी के सामने आई मैरी ने टॉम के बारे में पूचा तो कहती है कि टॉम शौवर ले रहा है तुम वहाँ पर मच जाओ मैरी को सस्पिश्यस लगा और वो वहाँ पर पहुची तो टॉम ब्लीड कर रहा था ग्रेस फिर से अपने हाद में चाकू ले ले थी है पर वो अपने आपको कंट्रोल कर रही थी वो भी अलग-अलग दो आवाज में बात करती है ग्रेस की भी दो पसनलीटीस थी अपने आपको प्रोटेक करने के लिए एक डिंजर सी पसनलीटी उसने डेवलप की थी उसके एक पसनलीटी उसे बोल रही थी कि इन दोनों को मार डाले पर एक्चोल ग्रेस उसे रोक रही थी ग्रेस अपने आपको फिर से उस विट लड़की में कनवर्ट करना चाती थी पर उसके दुसनी पसनलीटी उसे करने नहीं देती उसने मैरी पर हमला कर दिया ग्रेस की सेकंड पसनलीटी बोली यह तो मैरी से प्यार करने लगी इसलिए मुझे मारना चाती थी यह इविल बसनलीटी पूरी तरीके से कंट्रोल ले ले थी है वो मैरी को मारने वाली थी पर मैरी ने उसके सर पर हमला करकर उसे बेहोश कर दिया अब इसके बाद मुवी में डारेकली एक साल बीच चुका है मैरी ने अपने बुक कंप्लीट कर लिए वो अपने फैमिली के साथ बहुत ही खुश हम देख सकते है मुवी के इंड सीन में वो ग्रेस से मिलने के लिए गई मैरी ने उसे हस्पिटल में एडमिट कर दिया है उसे ठीक होने में हेल्प कर रही है ग्रेस की जो एक्चुल बसनलेटी थी ये बहुत अच्छी थी और इसी को सेव करने के लिए मैरी उसे हेल्प कर रही है ये दोनों अब बहुत ही अच्छी फ्रेंड्स है इसे के साथ ये मूवी एंड हो जाती है ग्रेज बच्पन में अब्यूस होई थी तो इसी वज़े से हमेशा से फैमिली को पाना चाहती थी वो जब मैरी की फैमिली से मिली तो ये खुद के लिए स्टील करना जाती थी फिर उसकी अलग परसनलिटी उस पर हाभी होने लग गए उसी परसनलिटी के वश्च में आकर उसने ये सारी चीज़े की थी तो इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपको इसमिलेशन चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भुलेगा हम फिसी मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये